जानिये कहानी बिहार के उसने इता की जिसने सबसे कम उम्र में मंत्री बनने का रिकॉर्ड किया अपने नाम आवाज में था इतना वजन की पीम ने सीधा मिलने को बुला लिया बीजेपी के लिए जीत कर दिखाई सबसे मुश्किल सीट डीटीसी बस से संसत का तै किया सफर अलग धर्म में की शादी तो बनी अमर प्रेम कहानी पुर्व प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपई आख मूद कर करते थे भरोसा कम उम्र में किया ऐसा काम की आज बीजेपी के मुसलिम फेस है जानिए सब कुछ शाहनवाज हुसेन के बारे में कहानी जिन्दगी की में गरिमा भारती के साथ नमश्कार लाइफ सिटीज के खास कारिकरम कहानी जिन्दगी की में आपका स्वागत है मैं गरिमा भारती आज हम आपको एक ऐसी शक्सियत से रूबरू कराने जा रहे हैं जिन्होंने शायद ना कहना कभी नहीं सुना इसलिए उनकी जिन्दगी की कहानी भी खास है DTC बस से सफर करते हुए इन्होंने साथ ब्लॉक तक का सफर दे किया और आज भी पूरे देश के यंगिस्ट काबिनेट मिनिस्टर होने का रिकॉर्ड इनके ही नाम पर है कभी बीजेपी के लिए सबसे मुश्किल सीट रही किशन गंज को इन्होंने अपने नाम कर लिया था आए आपको मिलवाते हैं बिखार सरकार में उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन से सबसे यंगिस्ट काबिनेट मिनिस्टर रहे और आपकी जिन्दगी कहानी सुनकर ही लगता है कि मुश्किल तो बहुत रही होगी क्यूंकि जैसा कि हम जानते हैं आपकी लव लाइफ हो या फिर आपका पुलिटिकल करियर हो तो हम जाहेंगे कि उस पर थोड़ा प्रकाश डाले और शुर्वात मैं बाजपई सहाब से ही करना चाहूंगे आप अटल विहारी बाजपई जी के समय में मंत्री रहे और आप पर काफी भरोसा भी करते थे मैं जाहूंगे कि आप उनसे पहले मुलाकात की कहानी थोड़ा हमारे दर्शकों के साथ रहे पैदा तो मजफ़ापूर के शियावलपूर गाउं में हो अनानी हाल में अब फिर मैं अपने दादा के गाउं बजरुगदुवार में जो सुंस्तिपूल में वहारा पूरा जो वहां एलेक्ट्रोनिक्स इंजिनिरिंग की बढ़ाई की तभी मेरा ध्यान तो राजनीत में रहा था और मैं जब मजफ़ापूर में था तो चौरासी के लोकसमा के चुनाओं के वक्त में जोर्ड साहब नहीं ले रहे थे लेकिन जोर्ड साहर मुझे बहुत प्यार करते थ तो उस वक्त मैं थोड़ा बहुत सियासत में आ रहा था तो मेरे फादर टीचर थे बड़े नाराज होते थे कि भी हम लोग मामली शिक्षक हैं बेटा अगर सही रास्ते पर नहीं चलेगा राजनीत में चला जाएगा तो बड़ी लुकावट हुई लेकिन मैं जब दिल्ली तो मेरी मुलाकात महारिफ बेक साब से भी हुई वो डॉक्टर शंकर दैल शर्मा को 77 महरा कराये थे बीजेपी के रास्तिय मंतरी थे और पुर केंद्री राज मंतरी थे उनसे मैं मुतासिर होकर बीजेपी मैं कामकर 86 में और 86 में मैं भारती जनता पाटी से जुराओ हो गय और उनके साथ आता जाता था 87 में मैंने ऐसी एक दिन फोन लगा है अटल जी का नम्मर मिल गया आजको दो नेता देखिए कुछ बन जाते हैं तो कितना आपने अपको पुरा पॉंपन फोई बदल जाती है लेकिन फोन उठाया तो बोलिये तो मैंने का मैं सेयत शानवाज ह ने बोला हूँ तो मैं चला गया मिलने दूसरे दिन में तो पेंट्रट पेंटा था बहुत बुबला पतला था तो वहां पहुंचा जागे बैठ गया को सिकूरूटी भी उतनी नहीं थी तो बैठ गया तो उन्होंने अपने पीये से का भी वो शानवाज साब आने वाले ज मैंने का सब मैं ही हूँ तो ऐसे देखा अच्छा आप शानवाज हैं उनको लगा आवाज से कोई बजर्ग आदमी आए और नाम भी काफी हाँ नाम भी सेयद शानवाज हुसेन आये तो मैंने पिर बात के बहुत प्यार से बिए अटल जी नेचुरल लीडर थे बनावटी बड़ा उनके अंदर अपना पंध था और बीजेपी के बारे में हमारी राय अलग थी क्योंकि प्रसप्शन बीजेपी का अलग था और जब मिले तो उतना स्नेह उनोंने दिया तो मैं बच्पन से उनको जानने लगा फिर ओमा भार्ती जी यूर्मोर्चे के दक्ष बन गह उसके बाद उमा भरती आगी तो अब तो गरीमा भरती हैं हमारी जो गरू उमा भरती वो जब आई तो हमने का ही चबी तो बड़ी हिंदु तो बादी है पता नहीं मुझे टीम में रखेंगी ने रखेंगी लेकिन उन्होंने बहुत माना अपना भाई बनाया और उनके लग इमिज बनी हुई थी और अध्या का भी आंदोलन चल ला था तो उस वक्त मैं युवा मर्चा में काम करने लगा फिर च्यानवे में जो चौरानवे पंच्यानवे में उमा भरती जी की टीम में रास्टी मंत्री बन गया जमु कश्मीर और हिमाचल चंडीगर का प्रभ तो सफर चलता रहा फिर एक बाल उमा जी ने कहा कि हमें मुस्लिम युवाओं को जोड़ना चाहिए बीजेपी के साथ क्योंकि पहले तो कुछ नाम के लोग होते थे बहुत जादे लोग नहीं आते थे हम जुठा दावा आप से नहीं करें तो हमने शुरू किया कि युवा मुस्लिम कभी नहीं आये थे बाहर भी लोग थे पांस साथ हजार लोग आगे सुबह उमा भरती ने का शानवाद छोड़ दे नहीं होगा लोग नहीं आएंगे बदनामी होगी फिर प्रनौत महाजिन जी में उमा मंत्री थे पाड़ी के उनका कि तुमने क्या सम्मेलन रख करता लालकृष्णडवानी जी सिकंदर बग्त जी उमा भारती जी समापन करता हर्टल भारी वाजपे जी अभी लोग सभाव भं होने वाली है ना जग्रा चला है वहां लोग नहीं आएंगे तो फिर क्या मेसेज जाएगा छोड़ो कोई नेतावी नहीं जाएंगा फिर मै जा लिया मैंने वह सम्मिलन में बड़े-बड़े कुशवाव ठाक रहे थे और बड़े-बड़े नहीता थे जो मंच पे नहीं बैटके बाहर बैटके देख रहे थे तो यह अलग नजारत और मैंने उस हौल का नाम रखा शहीद अश्वाक अलाखा नगर हमारे यहां होता अपने नगर बसा देते हैं उसको हरदोार पर लिखा तो एक दोहर पर सामने लिखा था शाहनवाज दोबगता था है जी ने आए के दोहर बना लिया है तो हमने कहा नहीं सर ये जनरल शाहनवाद जो नेता जी शुबास के जनरल थे जो इनाड़ा लगता था लाल कले से आई आई आवाज सहगल धिलनाव शाहनवाद तो उसमें तो खुश हुए हम लोग को उस वक्ते में मौका नहीं मिलता था बड़े नेत तो मैंने सुचा कि अटेजी के सामने कर दिया जा तकरीर तो मैंने कर दिया जाप छोड़ दी जाए हाँ तो बस मैंने जो तकरीर किया और उससे वह बहुत मतासिर हो गए हमा जी से का वे ये तो अच्छा बोलता है इसको बल लड़ा लुक सबा तो मैं जब लोट के आफिस गया शाम में जी किशन डिड़ी जो गी मंत्री है वो महा मंत्री थे और मैं मंत्री था मा भरती जी अधक्स थी तो उन्होंने कहा कि देदी बुला रही है गया शानवाज बता तू लोकसबा जड़ेगा जी ती बताईए उसी दिन लोकसबा भंग हो गया अटल जी लोकसब बुलाया हमें यहां कि लोकसबा बंग करके हम आ रहे हैं तो चुनाव का एलान हो गया तो फिर मैंने कह दिया उमाजी ने पूछा कौन सी सीट लड़ेगा ब्यारी हैं ब्यार में लड़ेंगे कौन तो मैंने कहा जो सबसे मुश्किल सीट है किशन गज वो दे जी जिए सब पहले शाहबदीन लड़े तो मैंने सुचा सेयद शाहबदीन वरसे सेयद शानवास हो जाएगा तो हम लोग उस चुनाव में फिर मैं घर आया तो मैं बस से पहुंचा गर अपने और उमा जी का बहुत फोन आट मेरे पस अपना फोन नमबर नहीं था तो उस पर फोन आया तो मैं क्या हुआ जीदी बुले तरह टिकट हो गया है मैंने का मेरे मैंने मजाक में खा था उनने का नहीं नहीं तुझे लोग सभा लड़ना है कि शंगेंच से पार्टी में तैय किया और कहलाश पती मिश्रा जी यहां निता होते तो उन्होंनों भी तैय किया कि नहीं शा सारकंडा और भीहार एक ही था चोववन सीट में तो मैं यहां बीजेपी ओफिस में आया तो कोई पैसे वेसे भी डी कटेगरी में तो जानता है हारने वाली सीट है कभी नहीं जीती गई तो कोई मानने को तैयार नहीं था लड़ने के लिए तो वहां बड़ा बिरोध हम वहां से लड़े जब चलने लगे तो कोई जान दो कोन है शाहनवास है तो लोग तरदर से गलत फ़हएं कोई करा इस बड़े नेता का दमाद है कोई करा यह है कोई करा है वोह अनि लोग जूठा प्रचार अब तो शोशल मेडिया आगया और जादे होता है लेकिन तो व वोट मांगने, तो कुटा पर जामा 3-4 सिलवा है था, तो गये तो, अब लोग करें कोन विद्वार है, तो जो मोटा हो, उसी को समझ जाए को विद्वार है नेता टाइप का है, तो लोग इमाजन नहीं कर बारे हैं कि कोई कम उमर का लेता है, तब तो 19 साल ही उमर थी, तो औ मैं थोड़ा उमर से कम दिखता हूं तो उस तरह में और कम दिखता था, कोलेज के लड़का लगता था, तो फिर मैंने सब बोकावे, सब लोग पैंशर्ट मे रहा हो, कुर्ता पजामा में हम रहेंगे, तो हमें पहचाने रहेंगे, और मैं वहां गया अररिया, वहां के जि हमारा जो है, वह भाषन हुआ, तो भाषन से उनके इप्रेस होगे दो, फिर हमने नमिनेशन किया, और नमिनेशन के बाद जैसी हम बोगी में बैठे, मेरा वो था बड़ी गार्ड मिलता है, तो वह भी पहली बड़ी गार्ड मिला था, परा सर, तसलिम अदिनीसी में बैठ है, मैंने का, बैठेंगा, बैठेंगा, तसलिम साथ को इतना महौल था उनका, दुनिया में नहीं है, इसलिए बहुत अच्छे शक भी पोलूँगा मैं, तो उनके नाम से जो है, वजन था कह सकते है, ने वजन नहीं था, वो थोड़ा बहुबली टाइप की इमिज थी, तो वो लोग डढ़ते थे, तो मैं गया, मैंने का, गो, मेरे तो पिता तुल है, तो मैं गया, मैंने का, चछा, असलाम उलेकम, मैं ही शाहनवाज हूं, तो मैंने का, अच्छा, आप शाहनवाज हैं? वो भी दंग रहे गए, उनकों छोटा से लड़का हमन्से लड़ी आ कुराय था और कोई हमें गंबेटा से वहां लेने को तैयार नहीं था लेकिन पहरा चुनाव लड़े और बहमानी से हड़ाए जाए जाए यहने 6,000 वोट से न्ठानवे का चुनाव रहे जाए सिर्फ 6,000 वोट से बहुत अफसुस हुआ मेरी मां तो जिल्दा थी तो फिर नौए पर चुनाव से आप लौट से अदXT से घंज हमें उत्हाए जाने का उंडा नहीं хूट में आश हाथ जा सब्चा गया तो जाहिको हमें गई तो एक बलाया के लोगों में तो प्णम आन्व किक्का से आफ से नौड आ जान जान। अफ है दान्वां से न्हां दो है, तो सभा करने भी नहीं आय था नठान वे में कोई शुशील मोधी एक हेलिकॉप्टर से गए थे हमें तो हेलिकॉप्टर देखा और पांच साथ लाग रुपिया पार्टी ने दिया था और एकाग रुपिया हमारे दोस्तों ने दिया था बस उससे चुनाव लड़े अब तो अदर हुए हम मिली, तो दू और विदान सभा में एक गारी देने और है, कैसे कैसे हूँआ, काई-क कोई हमामर दोस्त देने लगा छ घारी तो मुश्क्शिक रइस है, तो चारी मिली, वो तो महिंदर की जो चौह कमांडर थी, उसके ओपर हुड खरे वो के भाषण दे के तो लोग कहते थी यहां पर सकतमल बोलिये एक बेरिग 것이 चौक है को हम बाशन दे नहीं वहा दो acum बाशन दे नहीं हो देह को ल्ग डेल को मुर हम लोग को कर भी जाना है तो हमने कहा रहें चिंदा मत करो लोग समझते थे इतना ताकत से बोलता है उस आलाके में तस्लिम साथ का नाम था या पॉयादव का नाम था पुर्णिया रडिया किशंगेंच के लाखें सीमांचल में तो हम गड़े और उससे 98 में मेरी माँ लेकिन उन्होंने कहा था कि अगली बार ये जीते लड़ेगा भी ये जीतेगा और मिनिस्टर बनेगा लेकिन मैं नहीं रहूंगी वो बहुत बजर्ग थी हम लोग एक सुनी सेद घराने में पैदा हुए और वो बहुत अबादवादी थी और उनकिया इंतका नमाज में बिजड़ा में सर था उसी में रूप परवास कर गए तो मेरा येकीन था के अम्मी ने कहा है मैं तो चुनाओ जीतूँगा है। मैं इतना पक्का येकीन था मंदर कौंकि मैं मा को बहुत मांता था मैं जीत गया चुनाँ जीत गया तो कहला शुपती मिश्रा जी मुझे बह मुश्किल से रिजित के गया, मैं ही जीता निनानवे, उसके बहले भी बीजेपी नहीं जीती, और उसके बाद भी दो लड़ी लड़ी तीन बार, बीजेपी भी लड़ी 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 लड़ी, कोई नहीं जीता, क्योंकि वो सबसे जादे मुस्लिम अबादी वाली सी थी फिर खबर आया, फिर रात हो गई, रात भर हमारे जो दोस्त हैं, उन्होंने कहा रे कपड़े उपड़े सिला दो मंतरी बन सकते हो, कैसे बनूँ अभी तो जीता हूं, मैं नहीं आया हूं, तो फिर वो एक टेलर की हाल ले गए और उनका जैकट सी दीचे, तो उसने कहा जी अभी तो उमर अब्दिल्ला का शेरवानी सिरा है, उनको मंतरी बनने वाले हैं उनके लिए, मेरे दोस्त ने कहा यार हमारे दोस्त की भी सिल दो, इसकी तो शादी में भी इसने पुराने कप्रे में की, इसने शेरवानी भी नहीं पहनी, क्योंकि हमारी पत्नी रेनु जी से मेरी लव मेरे इस थी तो हम रड़ी कोई शादी धूं धाम धोल बाजा घोड़ा घोड़ी इसा कुछ ने तो उसने का कि हाँ जी मैं इसको आपको एक दिन में शिर्वानी सिर्दूंगा तो दिवान साहब करके तेला है उसने शिर्वानी सिर्दी नहीं वहाई दिली में और और उसके बाद शिर्वानी के साथ वह चपल कैसा होना चाहिए तो हम सौथ एक्स गए वह भी लेने चले गए वह सब आगया शिर्वानी भी आगे दस बजे तक लेकिन इनिवेटेशन नहीं आया मंतरी का मनलब पोथ लेने का तो फिर हुकुम्दे बावु ने फोन किया व वह भी मुझे बहुत मानते हैं मेरे बहुत अच्छे समन है ऐसे तो मेरे इस उमर में बहुत बड़े हैं पिता तुल है लेकिन अपने भाई दोस्त की तरह मानते हैं तो रहे शाहनवाज तुझे नहीं मंतरन आया हमने का नहीं नहीं आपको आया हम आया हम आया राज मंतरी मंत्री बनने जा रहा है जिसके बाद अपना नंबर नहीं है तो पीपी नंबर है फिर हम पीपी नंबर के गोले नंबर दीजिए वहां से फिर्फ होना है कि प्रधान मंत्री जी अटल वहरी बाजपे जी आपसे बात करना चाहते थे सर आपको मबारक हो आपको अपना मंत्री निप्त किया है अब पांच पास बेस्टन कोट से ले लिजे कल आपको 11 बजे ओथ लेना है मंत्री पत का तो बगी खुश हुई तो कैसी फीलिंग थी एक अब वह में केंदर में मंत्री बही जाना तो फीलिंग दुख वाली थी अब बहुत खुश भी नहीं हुआ थी तो क्मी खल ले थी कि काश अम्मी होती आपके आपके वालिद ने अपसे क्या कहा कि क्योंकि वो तो बच्पर में कहा करते हैं कि टीचर के वेटे होँ पड़ों पर होने कहते थे तो मैं अपने वालिद को ले गया और मेरी धर्म पत् पर दो पर भास मिला था एक शूशिल मोदी जी को दिया, विए उनसे भी एक अच्छा रिष्टा था, मेरे चुनाओं में बाद के चुनाओं में परमोद महाजन आये, उमा भार्ती आई, मिननों पे वाले में परमोद महाजन जी ने तो मुझे लड़ने के लिए उनको जा क् पिछली बार भी होते पचास जार तो जीत जाता है, बूत का पैसा देने को नहीं है, तो उन्होंने फिर मुझे मदद भेजबाया, काय दम चिंता मत पर जीत क्या हो, तो फिर मैं ओथ लिया, उमा भार्ती जी अपने गारी में बैठक, कि एक उन्क्रिमेंडल की बैठक मिल अग्राइब करदे गए और बहुत सने दिया उन्होंने, वही हमरी गुरुगार्जियन, तो वह सफर रहा, फिर मैं यूथ अफेर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्र, पहले मुझे फोड प्रोड प्रोड प्रोड्रों के उन्स्ट्री मिनिस्ट्र इसके बाद यूथ अफेर स्पोर मिला फिर HRD मिला फिर एक बार मैं HRD में था तो फोन आया उनका प्रमद महाजन का मैं Zee News से सुधियर चोधरी से बहस कर गया मानद गुपता से एक डिवेट से लॉट रहा था तो उनने का शानवार तुम कहा हो मैं गारी में हूं बोले देखो एक सुचना दे रहा हूं पहले का मैं मैं देखो पहले चम रिक्राम लॉट र्म.माजन देखता लोकशन देखो. देखो लीक्राइब चिंडेखो कतरि और पिता जी जाया है, लॉट इखो भूम्हाराजाज हूं भीले चनाे भू horrific री तूम जांगा, मैं गोश्ते है गोटेश भूम अने पतलया तो उसमें में काम कर रहा था, अच्छा काम किया था, बाचपीजी बहुत खुश थे मेरे से, बहुत इमांदारी से काम किया, तो मैं आया, उन्होंने का, तुम रेनु से भी मत कहना, मुझे खुशी उस दिन, कैबिनेट मिनिस्टर बनना आ ये, तो मैंने खाब ख्याल में न क्या हाल है, क्या हुए, आप तो भी ऐसे नहीं बात करते थे, फिर मुझे उस दिन नहीं दिन ही आ रही थी, सोच रहा था कि कैसे होगा, तीसरे दिन हो था, एक दिन पहले प्रमोच जी को पता लगा था, तो उन्होंने बता लिया था, फिर निशनल डेवलेमेंट कॉंसिल की मीटिंग थी, तो उसमें राबरी देवी बुखमंतरी थी, वो आई हुई थी, बादल साहब थे, उन लोग को भी थोड़ा अंदाज हो गया था, बादल साहब में, हमें बहुत मानते थे, तो उन्हें का जी, तुसी क्याबनेट मंतरी बन रहा हो, तो उन्हें का हो, जी स मैंने तुरंट बात पलट दिया, मैंने का सर, आप मुझे इतना प्यार करते हैं इसका मैं, ये का, आप इतना ख्याल लगते हैं, मैं तुरंट जान चुड़ाया, मिनका गांधी, वसंदरा राजे के बीच में मेरी सीट थी, क्योंकि इंडिपनेंट चार्ज मिनिस्टर थे मैंने देखा मुपाय बाहर आया, तो फोन आया मेरे पिये का, क्या आप तो हेडलाइन में चल ले हो, मैंने का, अभी तुम बाच्पेजी से मिला होना तो कुछ नहीं बोला, तो उनोंका नहीं आ रहा है, कंट्री गेट, जोर्ज एज एज डिफेंस मिनिस्टर और पिर उसके बाद वो फिले में स्टार हैं, संजय खान मेरे दोस्त है, तो उनका फोन आया, कि तब तक मैं घुले में टीवी देख रहा हूं, आपकी फोटो चल लए है, आप सिविले विशन मिनिस्टर बढ़ में बहुत बड़ी बात है, पिर आया तो मैं ओठले में गया, में पिर पिर इस प्रवमें चैम में राश्ती से काम किया, और असके बाद सब लोग चunning किषंगंच से हम लोगु नितिवी बार से हर गय, मिशहरद जी मधिपूरा से हर गय है, 섹ुले में किषंगंच से हर गया, बड़े नेतासी पिठा गुर हर गय, समंत्री हर गयुए, तो अटल जी की कवीता पे दून बजावा हूं। और क्या था कि मेरा जो नाम हुसेन था जिसे अटल जी फिर अड़वानी जी फिर अनंत कुमार फिर धिंड सा डी पर जब मोहन उसके वार एच शाहनवाज हुसेन। विहार में तो ओथ के हिसाब से बैठाते हैं लेकिन सेंटरल गौर्मेंट में आपके नाम से बैठाते हैं। लालकले में भी जब कभी बैठा तो मेरी मिसेस रेनु साथ होती थी तो मेरे पीछे बड़े-बड़े मंतरी होते थे तो साहब सिंग बर्मा मेरे दोस्त थे वो कहते हैं तुने क्या सेटिंग किया तू आगे बैठा हम सब पीछे बैठे हैं तेरा नहीं भी शानवाज थे नहीं का साहब सिंग और एस एस यहां है हुसें तो एच से मेरा सीटा भी आगी जो पेपर आता था तो उस वक्त छपता आख जी के नौरातनों में आउपलुक में चापा इंडिया टूबे ने तो 10 मंत्री की फोटो चापी तो मेरी भी नितिश जी की बिथी उसमें तो हम लोग वहां काम करते रहें टेक्स्टाइल में हमने काम किया काफी तभी मेरी नितिश कुमार जी से एंस अग से मेरा पड भीर का पार्ट था अलब चुनाव लड़ा था लेकिन अब हो आये थे गाइसल में रिजाइन किया था और में वहाँ था तो मैंने दूर से सब लोग घेरे हुए थे तो मिलने का भी मौका नहीं था बाग में जब मैं बना तो उनका भी बहुत सने मिला और जो दिंग्वीजे दूरे सिंग थे नाका वाले वो मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे तो हम लोग फिर साथ काम करने लगे बिहार में सब लोग हाल गे फिर विधान सबाग अचनाव पिर नितिश कुमार जी के नितुरत में वो सरकार थोरे दिन की बनी पहले जो बनी थी तब तो मैं मंत्री नितिश जी एक रिकल्चर में थि अफिर नियायातरा हुए तो मैं नियायातरा में दर्मगा से लेकर पूरे नितिश जी के साथ रहूत में इनडिए के तोर पर हम जाते थे पिर नितिश जी ने शरण जी आदबल के तो तीन जेडियों की शरत जी होते थे वो राष्टिय देख्षते तब तो मैं हर सीट पर जाता था फिर बिहार में जब सरकार बन गई तो शुशिल मोधी जी डिप्टी सीम बन गया नितिश जी सीम बन गया तो एक नालंदा के MP थे नितिश जी तो वहां बाई एलक्षन हु फिर भागलपुर में मेरा अचनाओ का नाम आया भागलपुर ऐसी जगा जहां कभी हिंदु मुस्लिम दंगा हुए और दंगे की जांच की गोशना नितिश कुमर जी ने कर दी वहां पे महाल लगदम गरम था और एक बाई मेरी पार्टी में बड़ा विवाद था इस अचनाओ की ने हमें तै कि हम भागलपुर लड़ेंगे अज़ भागलपुर लड़ने गए तो वहां पहुंचे तो लोगों को सर्प्राइज हुआ कि शानवाद लड़ने आए और शक्नी चोधरी जी से हमारा मुकाबला हुआ है समराग चोधरी मेरे पहले से दो जब मैं मंत्री था तो राज में मंत्री थे तो मैं आता था तो उनकी यहां खाना वना खाता तो पुराना संबन नहीं यहां पट्ला में मैं भारत सरकार मंत्री था तो स्टेट गवर्मेंट अलग थी तो वह गारी दे थी ठीक से गारी दे ईरिए लालू जी का वो राज था, फिर लालू जी की हाँ, मैं funeral Million में जब आया तब लालू जी ना तरिया से कुछ मंतरी की हाँ जाना था गय। लेकिन लालू जी मिलते अच्छे से था। और मैं किकुछ मां में अम्रे में बड़े थे तो हम लोग लगे रहे, फिर लालू जी जैसे ताड़ापूर का चुना हुआ है, उप चुना हो तो आप जानते हैं, दोनों पार्टी जम जाती है, बड़ी बड़ाई हुई, फिर हम भागलपूर से करीब संतावन हजार गोट से शक्मी चौदरी जी के सामने जीते, फिर दो पूर गए, कोपिनात मुंडे की यहां बीड गए, तो नौ दिन हो गया, फिर हम ओवर कॉंफिडेंस में सिर्फ आठ हजार वोट से भागलपूर से रहे, तो साथ साल तक हम पार्टी के तरवक्ता के तरव कर काम करते रहे, हमने कभी पार्टी से कुछ नहीं बाग, इस बा होता है, सामने का, तो इस बार भी हमने लड़ाने की बात थी, फिर हमें एक मैंने लड़ पाया, मतलब मैंने थोड़ा रास्ता निकाला, लेकिन एक बार मैं भागलपूर में था, हमारे पार्टी प्रसिडेंट का फोन आया कि आप प्रणाम मंत्री जी का आदेश है, पार् अर्द्योबर रोजगार की बात हो रही है, और आपका लगाओ उधर कोसी सिमानसल से काफी रहा है, तो मैं यह पूछना चाहती हूँ कि वहां के लोग जादा पलायान करते हैं, और मजबूरी भी है इस तरह की तो उसको टाकल करने के लिए इस वक्त भी हर से कार्गार कैस गंडू लग जाता था सुपाल सार्था, मधेपुरा, ररिया, किशंगन, कट्यार यह सब जाने में, मिकिश जी ने उसको बहुत अच्छा किया, रोड इंफरस्टिक्टर बना दिया है, और हम क्योंके उस इस आलाखे में को जानते हैं अच्छे से उस सिमानचल को भी, कोस जो सबसे पीछे उसको सबसे आगे लाना है, और जो आगे उसको और आगे ले जाना है, और युवा सोच बिहार की क्या चाहती है, उसको लेकर आप काम करें, युवा सोच देखिए, बिहार के लोगों में बहुत दन है, बिहार के लोग अगर चाहें, तो वो आज बहुत स यहां करें तो बहुत जादे अच्छा होगा। और बहुत सारे बिहारी हैं जो उन इंडस्ट्री की जान हैं। वो ना रहें तो शाइद बंद हो जाए। बड़ी बड़ी कंपनी में जो आप जाएंगे तो उसमें बिहारी लोग है। बिलकुर। करिए जाम प्लाट्फॉर्म देने की कोशिश कर रहें। आज अज शाइए आगे बर रहा है। तो वहार को कैसे आगे बढ़ाएं इस पर काम में लगे हुए। और मुझे शुक्त बहुत का अत्मिश्वास है। कि हम बिहार में उद्धोग अरोजगार का माहल बनाया है और आगे भी उस पर काम कर दोरान कई दफे अपनी धन पतनी का नाम लिया रेनु जी का और जब आप मुद्दा सुनते हैं अभी लव जिहाद का तो आप लोगों का क्या रियाक्शन होता है दिमाग में कैसी बाता है यह लव जिहाद एक अलग विशह है हमारे लिए तो सिर्फ लव है अच्छा जब हम दोनों एक बस में मिले थे और बहुत इलेवन्त में थी हैं क कोई दिवारे रही कि उन्हें इसलाम कबूल करना पड़ा या आपको हम लोग के लोग तो राजी नहीं थे आज हमारे सुस्राल वाले भी राजी है घर वाले भी राजी है को रेनु है मैं शाहनवाज हूं साथ में मिलकर वो टीचर है कभी तरी भी है तो हम लोगों को वो कहते हैं ना ना उम्मर की सीमा हो ना धर्म की सीमा हो ना कोई हो आज कोई बंदर की बात नहीं है वो हम लोग अब तो बच्चे भी बड़े हो गए तो मुझे इस सवाल का ज लगता है कि अब तो घर में बहु आएगी और यह भी नहीं पता कि कौन आएगी पच्चे की पसंद क्या होगी हमें तय करना होगा तो अब मेरी मिसिस कहती हैं भाई अब अमर हो गई अब इश्क मुहबत की बात इंट्रवो में मत किया करो लेकिन लोग जानना चाहते हैं क क्योंकि आप एक मिसाल पेश की हैं कि हम लोग बहुत खुशाल फैमिली लाइफ माशाला चले ही और यही बस बहुत होगी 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 है और अच्छे से उन्होंने पढ़ाई किया है और मास्टर किया है फाइनेंस में और बहुत जहीन है इस से जादे इस पे हम दिसक्शन आप बहुत कम उमर से बिल्कुल राजनीती में उतराया बड़ी बड़ी जिम्मेदारिया आप लगातार निभारे और उसके बाद आपकी लव लाइफ आपके परिवार की जिंदगी आपका अपना परिवार या फिर आपका पूरा परिवार तो इन सभी चीजों को कैसे ब कि जिरिवाल साथ के सरवदे विद्या लें तो तब ही उनकरी नहीं छोड़ी उनके लिए नोकरी और कभी था ये दोनों उनकी लगी का पार्ट है और अभी तो में जब छुट्टी होता है तो आजाती है या लेकिन जादे तो उनको इसकूल रोज जाना होता है और इसकू मुश्किल होता है लेकिन परिवाल क्या होता है नेता का परिवाल कोई उसके बाद बच्चे ही नहीं है अभी तो हमारे लिए परिवाल बढ़ा हो गया चौदर करोड़ बिहारीयों की जिंदगी में खुशाली लानी है जो जिम्मेदारी हमारी पार्टी में दी है मुझे क बिहार में उद्दोग लगाने का, पार्टी ने कहा जाओ किशन गज, कमल खिला के दिखाओ, तो खिला दिया, पार्टी ने कहा जाओ भागलपूर, जहां हिंदम स्विन डंगा हुआ, वहां मौबद का फूल खिला दिया, पार्टी ने कहा जाओ कश्मीर, कमल खिलाओ, तो और उद्व लगाने में लगे हुए अभी इथनॉल के दो प्लांट बन कर तेयार हैं, तीसाजार क्रोर से जादे का प्रपोजल आ गया, अभी हमें 16,000 लोगों को पांच लाख युवा उद्दमी युजना में, जो उद्दमी युजना हैं, उद्दमी युजना हैं, बहुत उमीद हैं, क्योंकि मैं मुझे नितिश कुमर जी के नेतरूत में ख्यादत में काम का मौका मौका मिला है, उस उमीद पर कैसे खड़ा हुते हूं, इसके लिए काम करना हूं, जाते जाते सर, एक मेसेजम युवाओं के लिए जो आप से बड़ी उमीद लगाए खड़ा है, फूद प्रोसेसिंग में बड़ा काम हो रहा है, बड़ी-बड़ी कंपनिआ हा रही है, बिहार बहुत आगे मिटिश कुमर जी के प्यादत में बन रही हैं, हम तो उनके टीम के मंबर हैं, हम आपको ये बड़ भरोषा देते हैं कि इमानदारी से तोशिश कर र और पूरा हिसाब किताब लाइव सीटी पर मिलेगा इसलिए जो लोग लाइव सीटी पर ہमारा ये प्रोग्राम गरिमा भारतीजी के साथ देख रहे हैं। से मैं युवाओं से कहता हूँ आप यकिन कीजिए आपका बड़ा भाही शाहनवाज हुसैन आपके लिए पूरी मेहनत करेगा कोई कसर नहीं चुड़ेगा आपके बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जडिने के लिए और इतनी अच्छी अच्छी कहानिया हमारे साथ शेयर करने के लिए जिए अपने बिहार सरकार में मंत्रीज शेहर शाहनवाज हुसैन को सुना उ Att Togetherृ चैर के जिए रहे हैं और दावा कर रहे हैं कि यह जल्द पूरा भी होगा लाइप सिटीज के साथ आप बने रहें इसी तरह की कहानिया हम आप तक पहुंश चानल को सब्सक्राइब कर लें यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें साथ ही अब ट्विटर पर ज